Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं करने वाला हूं एक बहुत ही यूनिक वॉच का Review, जिसमें आपको फुल एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम मिलने वाला है और साथ ही साथ इस वॉच में कैमरे का सपोर्ट भी दिया गया है जिसको आप रोटेट कर पाएंगे। हालांकि इसके पहले मैंने एक और Android watch का Review दिया था जिसका नाम था डी एम एटी और उसमें एमोलेड डिस्प्ले थी, वो भी ज़बरदस्त वॉच थी। उसका वीडियो यहाँ पर मिल जाएगा, जाकर देख सकते हैं। इस तरह का यहाँ पर बॉक्स दिया गया है जहाँ पर DIOC Smart watch लिखा हुआ मिलता है और बैक में काफ़ी सारे फीचर्स को हाईलाइट किया गया है। बाकी बॉक्स को ओपन करते हैं तो कैसे सिम लगाना है उसका कार्ड मिल जाता है। उसके बाद watch, user manual, charging cable और एक सिम एजेक्टर टूल दिया गया है, because इस वॉच में सिम का सपोर्ट भी मिलने वाला है। तो यही सारी चीज़ें बॉक्स में दी गई है। बाकी अब आते हैं वॉच की तरफ। बाकी उसके पहले चैनल पर पहली बार आए तो भाई सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। तो यहाँ पर कुछ इस तरह की वॉच मिल जाती है जिसके साइज़ की बात करें तो भाई काफ़ी बड़ा है और ये पतली या फिर मीडियम साइज़ की रिस्ट के लिए नहीं है, जिनकी बड़ी रिस्ट है उनके ऊपर अच्छी लगने वाली है। तो कुछ इस तरह की यहाँ पर डिज़ाइन मिल जाती है जहाँ पर तीन बटन दी गई है। ऊपर और नीचे साइड में इस तरह की बटन मिल जाती है। बाकी बीच में कोई भी बटन नहीं है, बल्कि छुपा हुआ कैमरा मिलता है जिसके बारे में आगे बात करेंगे। और इस साइड की बात करें तो यहाँ पर सिम ट्रे मिलती है जिसमें आप सिम लगा सकते हैं। बाकी बैक में सेंसर दिया गया है और यहाँ पर चार्जिंग कनेक्टर है। तो डिज़ाइन इसकी अच्छी है बट साइज़ बड़ा है और थोड़ा बल्कि और मोटी वॉच है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर जो साइड्स के फ्रेम मिलते हैं उसमें हार्ड प्लास्टिक का यूज़ किया गया है और जो ऊपर का फ्रेम है वो मेटल का दिया गया है और इसका स्ट्रैप भी काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है और इस तरह की आपको डिज़ाइन मिल जाती है। तो बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन अच्छी है इस वॉच की और इस वॉच में I P sixty seven की रेटिंग मिल जाती है। तो लगभग एक मीटर गहरे पानी तक यूज़ कर सकते हैं और बारिश में इसको यूज़ कर सकते हैं, वॉच ख़राब नहीं होगी। इसमें 1.43 इंचेस की टी एफ टी डिस्प्ले मिल जाती है जिसमें 400 पिक्सल्स का रेजोल्यूशन दिया गया है। तो डिस्प्ले काफ़ी हद तक क्रिस्प है और कलर्स काफ़ी अच्छे आते हैं। ब्राइटनेस की बात करें तो यहाँ पर डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट है बट बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है। मतलब अगर आप इसको सनलाइट में यूज़ करेंगे तो वहाँ पर आपको दिक्कत हो सकती है। हालांकि इंडोर में काफ़ी अच्छे से विजिबल रहती है। और वॉच फेस की बात करें तो इसमें बिल्ट इन 14 वॉच फेसेस का सपोर्ट दिया गया है और इसमें आप अपना फ़ोटो भी लगा सकते हैं। बाकी यहाँ पर कोई भी ऐप का सपोर्ट नहीं मिलता है और जो डायल मार्केट है वहाँ पर आपको लगभग 18 वॉच फेसेस का सपोर्ट दिया गया है। तो कुल मिलाकर इसमें आपको टोटल 32 वॉच फेसेस का सपोर्ट ही मिलता है जो कि काफ़ी कम है और ज़्यादा होना चाहिए था। हालांकि एक चीज़ अच्छी है कि यहाँ पर आप अपना फोटो लगा सकते हैं। अब बात करते हैं इसके कैमरे की, तो यहाँ पर जो बीच में एक राउंड बटन है वो कोई बटन नहीं है, बल्कि इस तरह से इसको पुल करना है और अंदर साइड में आपको कैमरा छुपा हुआ मिलता है जो कि भाई काफ़ी यूनिक कॉन्सेप्ट लगा मुझे। और इसको आप 180 डिग्री तक रोटेट भी कर सकते हैं। बाकी अगर आप इसको पुल करते हैं तो कैमरा ऑटोमेटिक ओपन हो जाता है। क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर कैमरे की क्वालिटी बस ओके ओके, बहुत ज़्यादा अमेजिंग नहीं है, ना ही बहुत ख़राब है, वॉच के हिसाब से ठीक ठाक है। और इसमें आप वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं जहाँ पर आपको टेन एटी पी तक का सपोर्ट मिल जाता है।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है इस वॉच के कैमरे से और यहाँ पर कुछ इस तरह की क्वालिटी मिल जाती है। हालांकि इसकी जो कैमरा ऐप वो काफ़ी ज़्यादा लैग करती है और
जैसे कि यहाँ पर मैंने इसको पुल कर दिया है और देख सकते हैं कैमरा ओपन हो गया है, बट स्क्रीन पूरी ब्लैक आ रही है। तो ये एक दिक्कत वाली बात है इसमें। बाकी वीडियो भी जब करते हैं तो वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप्स देखने को मिलते हैं इसमें। अब बात करते हैं इस वॉच के फीचर्स की, तो ये एक फुल Android watch है, तो इसमें प्रोसेसर मिल जाता है कॉर्टेक्स ए फिफ्टी थ्री जो कि 1.4 गीगाहर्ट्ज़ के साथ आता है। और साथ ही साथ इसमें दो जी बी की रैम और सिक्सटीन जी बी की स्टोरेज मिल जाती है, जहां पर आप ऐप्स को और सॉन्ग्स को डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। बाकी ये वॉच एंड्रॉयड 9 पे रन कर रही है और इसमें कोई भी अपडेट नहीं आएगा, तो काफ़ी ओल्ड वर्जन है बट वॉच के हिसाब से ठीक ठाक है। और इसके परफॉर्मेंस की बात करें तो ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं है। हालांकि यूट्यूब जब प्ले करते हैं तो वहाँ पर ये काफ़ी लैग करती है। बाकी कनेक्टिविटी के लिए इसमें ब्लूटूथ हो गया, उसके बाद वाईफाई और इसमें सिम का सपोर्ट भी दिया गया है, जहाँ पर आप सिम लगा सकते हैं। और इसमें फोर जी एल टी ई का सपोर्ट मिलता है, तो इसमें वोल्टी का सपोर्ट नहीं मिलता है और जियो का सिम इसमें वर्क नहीं करेगा। बाकी यहाँ पर आपको जी पी एस का सपोर्ट मिल जाता है, जहाँ पर आप नेविगेशन को यूज़ कर सकते हैं और ये काफ़ी सही से प्रॉपरली वर्क करता है। अब चलते हैं मेन्यू में, तो सबसे पहले यहाँ पर सेटिंग्स मिल जाती है, उसके बाद मैसेजिंग, कॉन्टैक्ट्स हो गया, कैलेंडर हो गया, उसके बाद कैमरा और क्लॉक में जाएंगे तो यहाँ से आप अलार्म सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर गैलरी मिल जाती है, जहाँ से आप फोटो वगैरह देख सकते हैं, जैसा कि स्मार्टफोन में होता है। उसके बाद साउंड रिकॉर्डर, तो आप आवाज़ रिकॉर्ड कर सकते हैं और क्वालिटी इसकी डिसेंट है। उसके बाद यहाँ पर आपको म्यूज़िक का ऑप्शन दिया गया है, जहाँ से आप म्यूज़िक को प्ले पॉज कर सकते हैं और गाना वगैरह सुन सकते हैं। बाकी इसमें ब्लूटूथ का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो आप अपने हेडफोन को इसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद फाइल एक्सप्लोरर हो गया और डेस्कटॉप सेटिंग्स में चलते हैं तो यहाँ से आप वॉच को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे कि डायल सिलेक्शन हो गया, उसके बाद मेन्यू स्टाइल, और इसमें आपको चार तरह की मेन्यू स्टाइल मिल जाती है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर स्विच स्टाइल्स, तो यहाँ पर आप ट्रांजिशन को चेंज कर सकते हैं और यहाँ पर काफ़ी सारे इफेक्ट दिए गए जो कि मस्त लगते हैं, तो ये सारी चीज़ें मिल जाती है इसमें। उसके बाद स्टेप में जाएंगे तो यहाँ पर स्टेप, कैलोरी और किलोमीटर दिख जाता है। उसके बाद लॉक स्क्रीन में जाएंगे तो यहाँ से वॉच को लॉक कर सकते हैं, पासवर्ड लगा सकते हैं या फिर फेस लॉक का फीचर भी दिया गया है इसमें। उसके बाद डायल मार्केट, सी पी यू जी और सबवे सर्फर्स हो गया, ये मैंने डाउनलोड किया हुआ है। उसके बाद प्ले स्टोर मिल जाता है, जहाँ से आप मनचाही ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद गूगल हो गया, यूट्यूब को मैंने डाउनलोड किया हुआ है और गूगल मैप्स मिल जाता है। अब यूट्यूब को प्ले करते हैं तो यहाँ पर जो स्पीकर है वो अच्छा है, तो आप यूट्यूब को एंजॉय कर पाएंगे। हालांकि यूट्यूब पे वीडियो सर्च करना थोड़ा मुश्किल है बिकॉज राउंड डिस्प्ले, बट यहाँ पर आपको यूट्यूब में तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। आप चाहे तो राउंड डिस्प्ले रख सकते हैं या फिर स्क्वायर या फिर इस तरह से रख सकते हैं जैसा कि स्मार्टफोन में होता है, बट वहाँ पर डिस्प्ले काफ़ी छोटी है तो आपको थोड़ा सा दिखने में परेशानी होगी। तो बेस्ट ऑप्शन है स्क्वायर डिस्प्ले और यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हैं।
चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसकी unboxing से। तो यहाँ पर कुछ इस तरह का ब्लैक कलर का बॉक्स मिल जाता है, लिखा हुआ है Smart watch एंड्रॉयड, और बैक में यहाँ पर कुछ दिया गया है जो कि काफ़ी सही रहता है और इस तरह से अटैच हो जाता है वॉच में। बाकी मैग्नेट काफ़ी पावरफुल है जैसा कि आप देख सकते हैं। और लास्ट में आपको यूज
मेरे नबी ने फरमाया कि सबसे आला दर्जे का ईमान वाला। छोटे पान बड़े पान।
तो वैसे तो रोजे के लिए सहरी करने के।
और गेमिंग की बात करें तो मैंने इसमें सबवे सर्फर्स खेला और काफ़ी हद तक स्मूथ प्ले हो रहा था। हालांकि बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं था और थोड़ा बहुत लैग करता था, बट फिर भी आप इस पर गेमिंग कर सकते हैं, कैजुअल गेमिंग। ऐसा नहीं कि इसमें BGMI या फिर आप COD खेल पाएंगे, बिकॉज डिस्प्ले भी छोटी है और जो प्रोसेसर है वो उतना कैपेबल नहीं है। अब बात करते हैं इसके यूआई की, तो यूआई अच्छा है बट उतना रिस्पॉन्सिव नहीं है। जैसे कि ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर कंट्रोल सेंटर दिया गया है, जहाँ पर वाईफाई हो गया, डेटा हो गया, काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। और नीचे से स्वाइप करेंगे तो यहाँ से मेन्यू मिल जाती है। लेफ्ट से स्वाइप करने पर यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन और राइट से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर ये सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि फ़ोन हो गया, उसके बाद स्पोर्ट, उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर हेल्थ, और जो हेल्थ वाला फीचर है वो आपको मेन्यू में नहीं मिलता है। तो इसमें हार्ट रेट और ब्लड ऑक्सीजन का फीचर दिया गया है। और एक्यूरेसी की बात करें तो भाई एक्यूरेसी अच्छी है, बिकॉज मैंने इसको ऑक्सीमीटर से कंपेयर किया तो हार्ट रेट की एक्यूरेसी काफ़ी बढ़िया आती है। हालांकि एस के लिए यहाँ पर कोई भी सेंसर नहीं मिलता है तो वो उतना एक्यूरेट नहीं है। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर म्यूज़िक कंट्रोल वगैरह कर सकते हैं। बाकी डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। ऊपर वाली बटन बैक जाने के लिए है और नीचे वाली बटन को प्रेस करेंगे तो डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी और इसी से ऑन कर सकते हैं। बाकी लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप डिस्प्ले को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, स्क्वायर रखना है या फिर राउंड रखना है। उसके बाद रिस्टार्ट हो गया, पावर ऑफ, और यहाँ से आप रीसेट ऐप को यूज़ कर सकते हैं और डिलीट कर सकते हैं। और यहीं पर पावर सेविंग मोड मिल जाता है इसमें। तो कुछ इस तरह का यूआई दिया गया है। अब बात करते हैं इसके बैटरी की, तो इसमें 800 एम एच की बैटरी मिल जाती है और इसका बैटरी बैकअप बहुत ही बेकार है। मतलब यहाँ पर आपको मैक्सिमम 4 से 5 घंटे का ही बैटरी बैकअप मिलने वाला है, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। जबकि इसके पहले जो DM80 वॉच का Review दिया था आप लोगों को, उसका बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा था, इसका उतना अच्छा नहीं है। तो अब आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं। तो भाई पहली बात, ये इंडिया में अवेलेबल नहीं है और मैंने इसको चाइना से इंपोर्ट कराया है और इसका प्राइस है अराउंड 5000 के आसपास। तो प्राइस के अकॉर्डिंग वॉच अच्छी है बट उतनी भी कुछ खास नहीं है। प्रोस की बात करें तो यहाँ पर डिज़ाइन और डिस्प्ले अच्छी है और कैमरे का सपोर्ट दिया गया है जिसकी क्वालिटी डिसेंट है। बट कमी की बात करें तो यहाँ पर यूआई उतना रिस्पॉन्सिव नहीं है, उसके बाद वॉच काफ़ी लैग करती है और तीसरी चीज़ इसका बैटरी बैकअप अच्छा नहीं है। तो मेरा काम था वीडियो बनाना, आप लोगों को बताना। बाकी इस वॉच के लिए मैं उतना रिकमेंड नहीं कर सकता हूँ। बाकी अगर आप लोगों को बढ़िया Android watch लेना है तो फिर DM80 ले सकते हैं, वो ज़्यादा बेहतर है और उसमें एमोलेड डिस्प्ले। और उसके लिए आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है अर्बन स्टोर इंडिया का, तो वहाँ से आप प्री बुकिंग करा सकते हैं। बाकी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय।